दिल्ली में लगातार पानी की किल्लत हो रही है। अब जो लुटियंस जोन है वहां पर भी पानी की भारी किल्लत देखने को मिल रही है। दिल्ली जल बोर्ड से 40 प्रतिशत पानी की कटौती एनडीएमसी इलाके में की गई है और ये जो लुटियन जोन यानी VVIP इलाका है, इसी इलाके में राष्ट्रपति भवन, प्रधानमंत्री आवास और इसके अलावा जो तमाम सांसदों के फ्लैट्स हैं वो भी आती है जहां पर पानी की कमी हो रही है। इस वक्त हमारे साथ एनडीएमसी के वाइस चेयरमैन सतीश उपाध्याय जी मौजूद हैं। सतीश जी, बड़ा संकट दिल्ली के सामने है। पहले सुना था, लोग आरोप लगाते थे कि गरीबों के यहाँ पानी नहीं है और नेताओं के यहाँ पूरा पानी है, लेकिन अब नेताओं के इलाकों में भी पानी की कमी हो रही है, लुटियंस जोन में पानी की दिक्कत हो रही है। क्या कह रहा है आपसे दिल्ली जल बोर्ड?
देखिए, जल तो जीवन है और उसमें चाहे कोई VVIP एरिया हो, चाहे वो झुग्गी झोपड़ी एरिया हो, सभी के लिए बराबर है। और हमारे यहाँ खास करके एनडीएमसी एरिया में लगभग अगर मैं गोल मार्केट और बंगाली मार्केट एरिया को देखूं तो वहाँ पचास परसेंट पानी की कमी है। मैं अगर जोरबाग की तरफ देखता हूं जहां हमारा दूसरा रिजर्वायर है, वहां पर तीस परसेंट पानी की कमी है। मैं जब चाणक्यपुरी की तरफ देखता हूं तो यहाँ पंद्रह से बीस परसेंट पानी की कमी है। लेकिन सवाल है कि पानी की कमी, हमने उनको जल बोर्ड को पत्र भी लिखा है और उनसे कहा है कि हमको पानी की आवश्यकता है। उन्होंने अपनी अनभिज्ञता इसमें जाहिर की है कि हमको पीछे से पानी कम मिल रहा है। हमने इस पानी के मैनेजमेंट को बहुत तरीके से मैनेज किया है। हम लगातार टैंकर के माध्यम से हमारे जो झुग्गी झोंपड़ी एरिया हैं, क्लस्टर्स हैं, उनमें हम पानी भेज रहे हैं। हमने अपनी आर डब्ल्यू एज, अपनी एम टी एज, हमने सभी एसोसिएशंस को भी ये अपील की है कि पानी की को बहुत किफ़ायत से यूज़ करें। पानी बहुत महत्वपूर्ण है और शायद इसका लाभ भी लोगों को हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ दिल्ली सरकार है। दिल्ली सरकार ने पानी के मैनेजमेंट के लिए, क्राइसिस के लिए कभी कोई काम किया नहीं। आज दस साल हो गए। पानी की समस्या दिल्ली में कोई पहली बार आई है ऐसा नहीं है। जून में, हर वर्ष जून में पानी की समस्या खड़ी होती है। लेकिन इस, इस कंटिजेंसी को ठीक करने के लिए दिल्ली सरकार ने किया क्या है? क्या डीप डिसिल्टिंग जो आपका यमुना दिल्ली का एरिया है उसकी आपने की है? क्या आपने कोई बड़े रिजर्वायर का प्लान किया है? आप किसी भी तरह की प्लानिंग करते नहीं। आप तो केवल लिप्त हैं भ्रष्टाचार में, आप लिप्त हैं टैंकर माफिया में, और उस टैंकर माफिया के माध्यम से लगातार दिल्ली के लोगों को जो जिस तरह के दृश्य दिख रहे हैं वो लोगों के सामने है। और इसलिए ये सरकार पूरी तरह से फेल है, सरकार भ्रष्टाचार में लिप्त है। और इस सरकार की आदत है किसी भी प्रकार का क्राइसिस आ जाए, उस क्राइसिस को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी जिम्मेदारी लेने के बजाय दूसरे राज्यों पर उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को डालना, ये उसकी आदत पड़ गई है। और दिल्ली के सारे लोग देख भी रहे हैं ये सरकार पूरी तरह से भ्रष्टाचार में लिप्त है और सरकार इस पानी के मसले में कंप्लीटली हंड्रेड परसेंट फेल है।
सर, एक बड़ा सवाल यह है, चूंकि लुटियंस जोन में अब पानी की कमी हो गई है, 40% तक की कमी आ रही है, तो कितना पानी आप लोगों को मिलता था, अब कितना मिल रहा है और कितने लाख लोगों को आप ये पानी आपूर्ति करते थे, अब कितने लाख लोगों को कम पानी मिल रहा है?
देखिए, हमारे को पानी एक सौ पच्चीस एम एल पानी हमको मिलता था, जो अब लगभग 80 एमएलडी के आसपास पानी मिल रहा है। हमारी जो स्टैटिक पॉपुलेशन है वो ढाई लाख के आसपास जो हमारे कनेक्शन है जिनको हम पानी देते हैं, लगभग तेरह से पंद्रह लाख फ्लोटिंग पॉपुलेशन जो एनडीएमसी एरिया में आती है, इन सबको हम पानी देते हैं। तो अभी तक इन सबको हम बड़ी किफ़ायत के साथ हमने लोगों को आगाह भी किया है, लोगों को अपील भी की है, सभी से कहा है कि किफ़ायत के साथ पानी का यूज़ करें। और जो हमारा ग्रीन एरिया है उसके लिए हम सीवेज वाटर को एसटीपी ट्रीटमेंट लगा करके हम यूज़ करते हैं। उसके लिए अलग रिजर्वायर हमने बनाए हुए हैं जिससे हम ग्रीनरी को मेंटेन रख पाते हैं।
सर, मेरा आखिरी सवाल यह है, अब चूंकि लुटियंस जोन में पानी की कमी आ रही है तो कैसे पानी की आपूर्ति आप कर रहे हैं? क्या एम, जो एमपी फ्लैट्स हैं या जो VVIPs इलाके हैं वहां पे आप पानी पूरी तरह के से पहुंचा पा रहे हैं जो आपने रिजर्व किया हुआ पानी है?
निश्चित रूप से हम अपने टैंकर्स के माध्यम से लोगों को education के माध्यम से लोगों को अपील करके हमने लोगों को कहा है कि किफ़ायती पानी यूज़ करें। और ख़ास करके जो क्लस्टर्स हैं उन क्लस्टर्स में हमने हर पांच घर पर एक नल स्पेशली पाइपलाइन डाली है जिससे पानी वेस्ट ना हो, लीकेज ना हो पानी की। और जब वो कम हो जाता है तो हम टैंकर के माध्यम से भी वहाँ पर पानी देते हैं। तो पूरा एक मैनेजमेंट है जिस मैनेजमेंट को हमने किया है और अभी तक उस क्राइसिस को हम ठीक से मैनेज करने में सफल हो रहे हैं।
जाहिर तौर से दिल्ली जल बोर्ड की तरफ से पानी जरूर 40 परसेंट की कमी की गई है लुटियंस जोन इलाके में, लेकिन एनडीएमसी कोशिश कर रहा है कि किसी भी तरीके से जहां जहां पानी की कमी है उसको रिजर्व वाटर के जरिए पूरा किया जा सके। फिलहाल दिल्ली में पानी को लेकर के राजनीति भी चरम पर है। कैमरामैन विपुल के साथ पुनीत शर्मा, TV9.